हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी लोग। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ New Tata lpt 1112 Phase 2 के साथ, जो कि टाटा ने हाल ही में नया मॉडल लॉन्च किया था Phase 2 1112 lpt। अगर आप कोई भी कमर्शियल व्हीकल लेने की सोच रहे हो तो ये वीडियो आपके काफ़ी काम की हो सकती है, क्योंकि आज मैं आपको इसके बारे में पूरी डिटेल दूंगा और इसके एक्स शोरूम प्राइस के बारे में और इसके Mileage के बारे में और इसका इंजन कितने पावर जनरेट करता है और टॉर्क के बारे में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के एंड तक बने रहना और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना। सबसे पहले हम इसके व्यू की बात करेंगे फ्रंट से कि आपको फ्रंट में क्या-क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहले हमें फ्रंट में यहाँ से प्यारी सी 1112 की बैजिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आपको 3 एयर वेंट मिलते हैं जो कि कैबिन के अंदर फ्रेश एयर जाने के लिए आपको दिए गए हैं। और यहाँ पे आपको जो नीचे टाटा का लोगो, टाटा की बैजिंग मिलती है वो आपको ब्लैक ग्रिल के ऊपर देखने को मिल जाती है, जैसे पुरानी गाड़ियों में आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर बार मिल जाती है जो कि पूरी की पूरी वाइट कलर में आपको मिलेगी। और सिंपल से आपको हेडलाइट मिल जाएंगे विद पार्किंग के साथ। और यहाँ पे आपको साइड इंडिकेटर मिल जाता है। और जो बम्पर आपका वो दोनों के दोनों बम्पर आपको लोहे के देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे आप एक्स्ट्रा फॉग लैंप वगैरह लगा सकते हो या इसको फुटरेस्ट के तौर पे यूज़ करते हो अपना अगला शीशा साफ करने के लिए। और यहाँ पे आपको दो यहाँ पे हैंडल मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपको वाइपर नोज़ल मिल जाती है, वाटर नोज़ल जो कि आपकी स्प्रे करती है। और फ्रंट में आपको दो इंडिकेटर और यहाँ पे आपको फ्रंट में एक मिरर देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस तरह सा इसका फ्रंट से व्यू है। अब बात करेंगे इसके कंडक्टर साइड की, तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर बार जो मिलती है वो येलो कलर में आपको मिलेगी, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव है। वो दिन में भी काफ़ी अच्छी लगती है, जो काफ़ी अट्रैक्ट करती है। रात में तो इसका सेफ्टी का पर्पस होता ही है, बाकी ये आपकी थोड़ा सा गाड़ी को और अच्छा दिखाई देता है। और यहाँ पे आप की बैजिंग मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको चैसी नंबर, बीसी नंबर वगैरह की कुछ बताया गया है। और यहाँ पे आपको 3 साइड ग्लास देखने को मिलेंगे, दो तो आपके रियर में देखने के लिए और जो ऊपर वाला है वो आपके कंडक्टर साइड पे टायर के पास। अगर आपके पास कोई हेल्पर वगैरह नहीं है तो अपना आराम से ड्राइवर साइड बैठ के अपना कंडक्टर साइड देख सकते हो कि टायर के पास आसपास कोई है नहीं। जैसे बाइक वाले आपके टायर के आसपास खड़ जाते हैं आकर जाम वगैरह में, उसके पर्पस के लिए ये आपको ऊपर दिया गया है। बाकी आपके दो फुटरेस्ट मिलेंगे। और यहाँ पे आपको जो डोर हैंडल मिलेगा ब्लैक कलर में विद की के साथ मिल जाता है, जो कि पहले आ, इन Phase 2 गाड़ियों में कोई भी चेंजेस नहीं गए हैं। और जो Phase 2 आपने सिग्ना वगैरह आए हैं उनमें आपको जो डोर हैंडल है वो मॉडिफाई मिलेगा, वो काफ़ी अच्छा है, ये भी काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है। और यहाँ पे फेंडर के ऊपर आपको साइड इंडिकेटर मिल जाता है।
और ठीक पीछे कैबिन के ठीक पीछे आपको यहाँ पे लॉक अनलॉक कैबिन का लॉक मिल जाता है। यहाँ पे आप अपना लॉक वगैरह कर सकते हो नेट बोल्ट डाल के या ताला लगा के। और यहाँ पे आपकी ये रहे डिपस्टिक गेज। ये Phase टू के मेन कारण आप कैसे पता लगा सकते हो कि ये Phase टू गाड़ी है आपकी, जो कि आपका एयर फिल्टर है वो आपका आता था पहले कैबिन के नीचे, जिससे आपके एयर फिल्टर काफ़ी चोक होते थे और आपकी गाड़ी की काफ़ी पिकअप डाउन होती थी, Mileage वगैरह बिल्कुल नहीं आपकी गाड़ी देती थी और फिल्टर काफ़ी चोक हो जाते थे। बट इसमें कंपनी ने नीचे से हटा के कैबिन के ठीक पीछे कर दिया, जिससे आपका एयर फिल्टर भी कम चोक होगा और आपकी एवरेज भी काफ़ी अच्छी मिलेगी। और ये पूरी असेंबली आपके कैबिन के पीछे कर दी गई है। और यहाँ पे आपको 55 नंबर गियर बॉक्स मिलेगा, 5 गियर विद रिवर्स के साथ। और यहाँ पे आपका एमरॉन की 12 वोल्टेज की बैटरी मिलती है विद कटआउट स्विच के साथ। और यहाँ पे आपके मेन स्विचेस मिल जाएंगे आपको। और ये आपका सेंसर है जो कि आपका बताता है कि एयर फिल्टर आपका चोक है हुआ है या अभी ठीक है। पहले आपने जो गाड़ियाँ देखी थी BS6, उसमें काफ़ी सारे एयर टैंक मिलते थे आपको, लंबे लंबे पतले पतले काफ़ी सारे होते थे, 5-6 I think होते थे उसमें। बट इसमें आपको काफ़ी बड़ा एक ही एयर टैंक मिलेगा जिसकी कैपेसिटी आपकी काफ़ी बड़ी रहने वाली है। और यहाँ पे आपको जो स्पेयर व्हील मिलेगा वो आपको कंडक्टर साइड रियर में मिल जाता है। लीफ स्प्रिंग आपको मिलेंगे चारों टायर्स में। और जो आपकी प्रोपेलर शाफ्ट है वो आपको यहाँ पे दो भागों में देखने को मिल जाती है। और सेंटर में आपको शत बैरिंग मिल जाता है, यूनिवर्सल ज्वाइंट मिलता है। ये इसकी एयर ब्रेक मिलेगी आपको, इसमें एयर ब्रेक्स। और यहाँ पे आपका एयर ब्रेक का मॉड्यूल, ABS का। मेन चीज़ सबसे बड़ी जो इस गाड़ी में महंगी चीज़ आती है वो आपका होता है DPF, जिसे आप आमतौर पे साइलेंसर बोलते हो। ये गाड़ी का काफ़ी बड़ा पर्पज़ होता है, ये आपका 2 से 2.5 लाख का ये, ये SCR system वगैरह आता है। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रही होगी जैसे आपकी डीजल की नोज़ल होती है, इसमें भी आपकी एक नोज़ल होती है जो कि आपकी यूरिया स्प्रे करती है। रियर में आपको फुल्ली LED बैकलाइट्स मिलती है, बट इसमें आपको इससे खोली गई है, वो आपकी दूसरी गाड़ी में मैं आपको बताऊंगा। ये रहा इसका SCR system. और यहाँ पे आपको जो डीजल टैंक मिलेगा वो काफ़ी अच्छा है। ये आपको ऊपर से प्लास्टिक का देखने को लगेगा, बट इसमें आपको एक परत मिलती है जो आपकी लोहे की परत होती है, इसके बीच में पतली सी होती है, काफ़ी हार्ड होती है। और यहाँ पे आपकी जो गेज है उसकी सेफ्टी के लिए आपको ऊपर की तरफ एक ढक्कन दिया गया है। और इसमें आपको जो फ्यूल सिस्टम मिलेगा वो आपको डेल्फी का फ्यूल सिस्टम देखने को मिल जाएगा।
यहाँ पे ये आपके दो फिल्टर होंगे Delphi system with feed pump के साथ, और 25 लीटर की यहाँ पे आपको यूरिया टैंक मिल जाएगी। बाकी मैं आपको फुल्ली डिटेल तो बाद में दूँ, डिस्कस करेंगे हम इसके बारे में कि इसके डीजल टैंक की कैपेसिटी कितनी है और ये आपको Mileage कितनी देगी सब। और इस पहले की गाड़ियों में आपको लीवर दिखता था वो आपके रोड का होता था, बट इसमें आपको वायर शिफ्टिंग दिया गया है। ये आपकी शिफ्टर न्यूट्रल वायर है जो कि आपके आराम से गियर डलते हैं। और यहाँ पे आपका कूलेंट बॉक्स दिया गया है और यहाँ पे स्टेयरिंग बॉक्स दिया गया है जिसमें आप अपना कूलेंट वगैरह डाल सकते हो और ऑयल वगैरह डाल सकते हो। और बात करेंगे ड्राइवर साइड की, तो यहाँ पे आपको एफ की बैजिंग, दो साइड ग्लास मिल जाते हैं, वही सिंपल सी चीज़ मिलती है जो कि आपको Phase टू गाड़ी में कुछ खास नहीं दिखेगा। इसमें आपके दो तीन फीचर्स होते हैं, जैसे इसमें आपका एयर फिल्टर हटा दिया गया है और इसमें से एयर टैंक ओनली वन कर दिया गया है। और इसमें जो आपका इंजन ऑयल डलेगा वो टेन डब्ल्यू थर्टी डलेगा, जो कि इसमें इंजन ऑयल डलेगा। चलो बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके एक्स शोरूम प्राइस की। इसका एक्स शोरूम प्राइस आपका स्टार्ट होता है बीस लाख चुरंजा हज़ार से लेके इक्कीस लाख उनतीस हज़ार तक इसका एक्स शोरूम प्राइस आपको मिलेगा। और बात आती है इसके ग्रोस व्हीकल वेट की। इसमें आपका जो ग्रोस व्हीकल वेट रहेगा वो ग्यारह हज़ार दो सौ पचास के जी का आपका ग्रोस व्हीकल वेट रहेगा इसमें। और इसमें आपको जो इंजन मिलेगा वो 3.3 लीटर का इंजन देखने को मिल जाता है। बात करेंगे इसके Payload की कि ये गाड़ी आपकी कितना Payload पास करेगी। ये आपकी 6.8 टन से लेके 7.3 टन तक ये गाड़ी आपकी पास करेगी। और वेरिएंट की बात करेंगे तो कैबिन एंड चैसी मिल जाएगा और कैबिन विद लोड बॉडी का ऑप्शन आपको मिल जाता है। और बॉडी लेंथ की बात करेंगे, इसमें आपको कौन कौन सा बॉडी लेंथ मिलेगा। मिनिमम आपको 14 फीट और मैक्सिमम आपको 22 फीट का बॉडी लेंथ का ऑप्शन मिल जाता है, 14, 17, 20, 22 तक। और इसके जो फीचर्स के बारे में बात करेंगे उसके बारे में बात बाद में बात करते हैं। इसमें आपको जो डीजल टैंक मिलेगा 120 लीटर का मिल जाता है और जो कि इसका यूरिया टैंक है वो आपको 25 लीटर का मिल जाएगा। और इसकी मैक्सिमम स्पीड आपकी 80 के ऊपर लॉक की होगी। और आपका ग्रोस व्हीकल वेट के बारे में हम बात कर चुके हैं। और इसमें आपको 3.3 लीटर का कॉमन रेल का इंजन मिल जाता है जो कि 3300 सीसी का आपका इंजन रहने वाला है। जो इसका ट्रांसमिशन रहेगा वो आपका 5 स्पीड गियर विद रिवर्स के साथ रहने वाला है। सबसे मेन चीज़ आती है इसकी जो है आपकी Mileage. ये गाड़ी आपकी कितने की Mileage आपको देगी। कंपनी तो ये आपकी बोलती है 6 किलोमीटर पर लीटर की आपकी Mileage देगी, मतलब ये 7-8 के पास आपकी Mileage दे देती है प्लेन में। और हिल एरिया में आपकी रहेगी ये 6 किलोमीटर के आसपास रहेगी। और इसके फीचर्स के बारे में तो इसमें आपको म्यूज़िक सिस्टम मिल जाता है और मोबाइल चार्जर मिल जाता है। और जो आपका स्टीयरिंग व्हील रहने वाला है वो फुल्ली एडजस्टेबल रहेगा और फुल्ली पावर स्टीयरिंग आपको इसमें देखने को मिल जाता है।
और इसमें आपको जो ड्राइवर सीट मिलेगी वो फोर वे पे आपकी एडजस्टेबल रहेगी। आपको इसमें जो एसी का वेरिएंट नहीं देखने को मिलेगा।